इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकान को भी दबाएं ताकि आपको हेल समंधी वीडियो का नए अपडेट सबसे पहले हैं आज की वीडियो में हम लोग बात करते हैं कि ठकान और कमजोरी में क्या बेसिक सा डिफरेंस है और कैसे लोग पहचान लें कि उनको जो लग रही है वो थकान है या फिर कमजोरी है क्योंकि आज के भागमभाग लाइफ स्टाइल है उसमें आदमी कन्फ्यूज रहते हैं कि उनको थकान लग रही है या फिर कमजोरी लग रही है तो आज के पूरे वीडियो में यही हम लोग देख लेते हैं कि ठकान और कमजोरी के बेसिक कारण क्या है और कैसे उनसे निजात पा जा सकती है और क्या करें तो इस्टार्ट करते हैं तो देखें जो ठकान है इसको वीक्नेस भी बोलते हैं ठकान अलग चीज़ है एंटारले डिफरेंट है तो दिखें ठकान क्या है आपको जो लग रही है वो ठकान है अगर ठकान होगी तो रेश्ट करने से दूर हो जाती है क्योंकि उसके लिए कोई सरीर की अबनार्मल्टी रिस्पॉंस्विल नहीं होती है जबकि जो वीक्नेस ना कमजोरी है रेश्ट करने के ब बाद भी दूर नहीं हो पाती क्योंकि उनके लिए मेटाबोलिक कारण है उनके लिए सरीर की कोई अबनार्मल्टी है लगातार सरीर अबनार्मल्ट तरीके से काम कर रही है तो बेसिक सा डिफरेंस ही है कि ठकान जो है रेश्ट करने से दूर हो जाती है कम हो जाती है खतम हो से कम होना या फिर लगातार अतधिक सरम करना बिना रेष्ट किये हुए ऐसा अगर ऐसा है तो आपको समझ लीजे कि आपको खकान लग रही है तो खान पान के लिए क्या करना है कि जैसे मालजी कोई एक आदमी है ऐसे एक काम करता है कितना सव जूल का जूल मातर की नजी का सोजूल का अगर काम करता तो उसको food supplement कितना का चाहिए कमसकम 110 जूल का चाहिए अगर 110 जूल का food supplement ले रहा हो तो 100 जूल का काम कर पाएगा क्योंकि efficiency 100% नहीं होती अगर आप 100 जूल का काम कर रहे है न तो तो सभी जूल का food supplement लेंगे तो आपको कमजोरी ज्यादा जल्दी जल्दी आएगी क्योंकि body की efficiency 100% नहीं होती है किसी भी system की efficiency 100% नहीं होती है तो जो भी food supplement लेते हैं उसका कुछ part energy में बदल नहीं पाता तो अगर आप 110 का ले रहे हैं तो 100 जूल का काम कर पाएंगे अगर मल जिए कि 120 का लिया तो हो सकता 112 जूल का काम कर पाएं तो इस तरह से ठान पान और काम में balance होना चाहिए यानि जितना आप food supplement ले रहे हैं उसी के काडिंग अगर काम करेंगे तो ठकान नहीं होगी और अगर काम जादा कर रहे हैं इनरजी क्या ले रहे हैं कम ले रहे हैं तो बाड़ी ठक जाएगी और दूसरा है कि वजन सामाने से कम होना वजन सामाने से कम होने की वज़ा से क्या होगी आपकी efficiency उतनी नहीं रहती है जितनी की efficiency सामाने वजन वाले की होती है तो अगर आपका वजन कम है तो भी दिक्कत है अगर ज़्यादा है तो भी दिक्कत है इन दोनों को जल्दी ठकान लगती है यानि कम वजन वाले को भी ज्यादा वजन वाले को भी बिसिकली कम वजन वालों को जल्दी ठकाल लगने के पिछे ही रिजन है कि वो उसकी efficiency कम होती है तो वजन सामान करें कैसे पता चले कि वजन सामान है तो अपनी length जो है न उसको cm मेजर कर लिजे cm मेजर कर लिजे cm मेजर करने के बाद उसमें से 100 माइनस कर देजे जो भी आएगा वो आपका वजन होगा length को मेजर कर लिए जैसे माल जै किसी का length कितना है 165 cm है उसमें से 100 माइनस कर देजे तो उसका वजन कितना होना चाहिए 65 kg होना चाहिए तो इस तरह से आप पता कर सकते हैं आपका सामान वजन है कि नहीं है, अगर सामान से कम है तो इसको बढ़ाने की कोशिज करें, और सामान से ज़्यादा है तो घटाने की कोशिज करें, और अतधिक स्रम करें, अगर फिजिकली वर्क है आपका, तो इध्यान रखें कि लगातार फिजिकल वर्क ना करें, थोड़ थकान की समस्या से निजात पाई जा सकती है तो इस तरह से सामान कारण थे थकान के जो आज के lifestyle की वज़ा से आ रहे हैं और एक जो कमजोरी के पीछे रीजन के है कि कमजोरी रेश्ट करने से दूर नहीं होती पहली बात यानि क्योंकि उसके लिए एक सरीर के अंदर कोई कारण है तो प्रमुक कारण के अगर बात किया है तो देखे diabetes पहला दूसरा थारायर तिसरा heart disease चौथा नेमिया पांचवा डिप्रेसन छठा अर्थराइटिस और सात्वा अनित्रा तो किस तरह से अफेक्ट कर लेते हैं वीकनेस कमजोरी में तो अब इसको हम लोग देख लेते हैं देखे अगर डाइबेटीज है तो ब्लड में सुगर के कंसेंटरेशन बढ़ जाएगा और बढ़ की कितना हो जाएगा असी से 120 नार्मल है अगर इससे जादा बढ़ जाएगा थो ब्लड के डेंस्टी बढ़े जाएगी तो उसमें जो भी क्रम कनके करने है और। तो दिखे, diabetes वाले जो person है, उनके sugar में लेबल बढ़ा रहता है, उनके blood में sugar लेबल बढ़ा रहता है, तो उस वज़ा से oxygen के transport की capacity उतनी नहीं होती जितनी एक सामान इब्यक्ति में होती है, तो अपना sugar control में रखा है, दूसरा region है thyroid, thyroid एक metabolic hormone है, पूरी metabolism को नियंत्रित करता है, मेटाबोलिजम नियंत्रित और ठीक से चलती रहेगे, तो आपको नहीं कमजोरी मसूस होगी, अगर जिनको thyroid की problem है, तो thyroid की problem भी एक reason है कि कमजोरी लगती है आपको, तो thyroid नार्मल रहे, उसके लिए basic से उपाय करने पड़ते हैं, दवा से नहीं ठीक होता, लोग दवा खात करने के लिए, अपनी दिन चर्या को नियंत्रित करना पड़ेगा, और खान पाम को ठीक रखना पड़ेगा, तो thyroid से काफी निजाद पाई आ सकती है, heart disease, जो हृदय रोग है ना, heart में abnormality है, तो अगर heart में abnormality है, तो भी आपको प्रमजोरी लग सकती है, देखे, heart का काम क्या है, कि जो blood है ना, blood को pump करता है, pump करके सरीर के सभी भागों में पहुँचाता है, उसके साथ-साथ blood में क्या है, हिमोगलोबीन है, हिमोगलोबीन किसको बाइंड के लेता है, oxygen को, oxygen को पूरे सरीर में पहुँचाता है, उसी oxygen का use करके क्या बनती है, ATP बनती है, जिनको heart disease है, blood supply circulation अगर improper है, अग अगरी सेल को को सिकाओं को oxygen नहीं मिल पाएगा, जब oxygen नहीं मिल पाएगा, तो ATP नहीं बन पाएगी, और जब ATP नहीं बन पाएगी, तो कमजोरी लगना स्वाभाविक है, चवथा, anemia, anemia भी यही है, anemia मतलब क्या है, नार्मल जो हिमोगलोबीन का concentration है, उससे कम हो जाना, उ तो हिमोगलोबीन का काम ही क्या है, का oxygen को ट्रांसपोर्ट करना, तो oxygen cell तक नहीं पहुंच पाएगी, oxygen cell तक नहीं पहुंच पाएगी, जितनी मात्रा में पहुंचना चाहिए, काम के इसाब से, अगर कम पहुंच पाएगी, तो anaerobic oxidation होगा, उस वजह से, lactic acid या फिर दूसर है, उसी को आप क्या बोलते हैं, कमजोरी, और depression सबसे बड़ी समस्या है, आज की date में, depression किसी को भी हो सकता है, तो depression से निजात पाने के उपाय किया जाने चाहिए, depression में होता गया है, कि पूरी metabolism सुस्ट पढ़ जाती है, slow down हो जाती है, अब पूरी metabolism slow down हो जाना, तो पूरी metabolism का slow down होना किसी कोई एक कारण नहीं है, कई कारण हो सकते हैं, लेकिन पूरी सरीर की ब्यवस्था slow चलने लगती है, इस तरह समझी, जिसे आप जा रहे हैं रोड प थकान अपने आप दूर हो जाएगी, और arthritis, arthritis joint muscles में जो pain है, RS factor बढ़ जाता है, तो arthritis की वज़े से muscles जो पूरी है नो वो strain में रहती है, जो muscle पूरे strain में रहती है, तो पूरे सरीर में दर्द बना रहता है, और दर्द की वज़े से और जो normal processes हैं उतने यह थोची तरीके से न पूरी लग सकती है, और सात्मा क्या है, निद्रा का ठीक ना आना, means अनिद्रा, अगर आपको sleep decider है, एपनिया है, sleep decider है, तो अगर sleep decider है, तो अगर आपको रात को ठीक से सो नहीं पाते हैं तो, तो सरीर में कई दूसरी अभे वस्थाय जनरेट होंगी, क्योंकि जो सरीर क इसकी complete rest होना चाहिए, physical और mental दोनों, इन्हें कि विस्तर पर सोये हैं, और दिमाग कुस किसी उद्रेपुन में लगा हुआ है, तो उसको rest नहीं बोलते हैं, rest physically और mentally दोनों होना चाहिए, तब आपकी सरीर तरो ताजा हो पाएगी, अगर आपको अनिद्रा की सिकायत है, नी की जा सकती है, तो ठकान दूर करने का तो एक basic सा एक दवा आप से दूर हो जागी, लेकिन ये जो कमजोरी है ना, उसको जानना पढ़ेगा कि कमजोरी किस वज़ा से हो रही है, उसके पीछे कारण क्या है, उस कारण तो दूर करना पढ़ेगा तब होगा, तो यहाँ पे द इसके 10-10 गूंत, एक कप गुंगुने दूध में, डाल कर पिएए, यानि एवनिया से टाइब आप ले लेजे, इसका मदर टेंचर आता है, दस बूंत एक कप गुनगुने पाने में डूद में डाल देजे उस पर आप पी जाएए तीन टाइम पीजेए सुबर दो पर साम तो यह जो ठकान है ना आसानी से दूर हो जाएगी और आपकी बोडी फिसकली वर्क कर पाएगी लेकिन इन सब के लिए कोई एक दवा नहीं हो सेयर करें इस जानकारी को आपको दूसरों को भी बताएं ताकि उनका भी जो हेल्थ वाला बजेट है वो बैलेंस रहे और बड़ी